यहाँ पर एस और स्टार, एस एक सेट है और स्टार उसके साथ एक बाइनरी ऑपरेशन है और इसमें कहा गया है कि ये सेमी ग्रुप है। सेमी ग्रुप कब होता है? जब आपके क्लोजर और एसोसिएटिव प्रॉपर्टी होल्ड करती है। उस केस में हम जो सेट होता है उसको सेमी ग्रुप बोलते हैं। लेकिन अगर आइडेंटिटी प्रॉपर्टी भी होल्ड हो जाए तब ये जो सेमी ग्रुप है ये आपका क्या बन जाएगा? मोनोइड बन जाएगा। इस तरह से ऑप्शन सी यहाँ पर प्रॉब्लम, ऑप्शन सी यहाँ पर सही है क्योंकि उसने कहा है आइडेंटिटी एलिमेंट भी एग्जिस्ट कर रहा है इस सेट में, और अगर क्लोजर, एसोसिएटिव, आइडेंटिटी और इनवर्स एग्जिस्ट कर जाता है उस केस में हम ग्रुप बोल देते हैं। उस केस में हम क्या बोल देते हैं? ग्रुप।